Hello friends, welcome to my kitchen. और आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं अपनी फैमिली का फेवरेट नाश्ता। दोस्तों, ये नाश्ता मेरी फैमिली का फेवरेट है और इसे हम आज kacche chawal से बनाकर दिखाने वाले हैं। ये नाश्ता kacche chawal से बनता है और एकदम हेल्दी होता है, टेस्टी इतना होता है कि अगर इसे एक बार खा ले तो इंसान का मन खुश हो जाए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। और दोस्तों, थोड़े से खर्चे में और थोड़ा से टाइम में बनकर तैयार होता है। झटपट से ही बनने वाला नाश्ता। दोस्तों, वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आपको अच्छे से जानकारी होगी। तो चले, देरी किस बात की दोस्तों, बना लेते हैं इस नाश्ते को। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर kacche chawal दो घंटे के लिए भिगो दिया है। अगर आपको ये सुबह बनाना है तो आप इसको रात को भिगो के रख सकते हैं, या फिर दोपहर में चार बजे का टाइम बनाना है तो आप दो घंटे पहले भी इसे भिगो सकते हैं। यहाँ पर मैंने पानी से धोकर वॉश कर लिया था चावल को। अब यहाँ पर मिक्सी जार लेंगे, इसमें ही सारे चावल डाल देंगे। हमने एक बाउल भर के चावल का लिया था, उसी बाउल से माप कर हम ले रहे हैं एक बाउल बेसन। बेसन से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों। और हमने यहाँ पर कच्ची केरी यानी कच्चे आम का एक इंच का पीस लिया है, ये भी इसमें काट कर डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा खट्टा मीठा सा टेस्ट आएगा। इसमें एक टमाटर काट कर डाला है, चार मिर्ची हरी डाली है। मिर्ची आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी तीखी आपको चाहिए उतना तीखी के हिसाब से आप डाल सकते हैं। और इसमें हमने डाल दिया है मिर्ची, धनिया, हल्दी थोड़ी सी मिक्स है तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और थोड़ी सी और इसमें लाल मिर्ची डालेंगे जिससे और भी अच्छा इसमें स्वाद और चटपटा बन जाएगा। और ज़्यादा मिर्ची लगे तो कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे कच्चा जीरा। कच्चे जीरे से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू आती है। इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाला नाश्ता है। और अब हम इसमें ही डाल देंगे यहाँ पर थोड़ी सी लस्सी, गाढ़ी गाढ़ी लस्सी है, मीठी है, ज़्यादा खट्टी नहीं है। अगर आपके पास दही है तो घर की दही या मार्केट से भी लाकर दही डाल सकते हैं। मैंने इसमें आलू लिया है, आलू को कद्दूकस कर लेंगे। और अब आप देखिए मेरा ये मसाला जो है ना, जो मैंने अभी चावल के साथ बनाकर पीसा है, इसका पेस्ट बहुत ही अच्छा फाइन पेस्ट बन गया है, यानी एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है इसे हमने। तो इस पीस कर इस तरह से देखिए, इस तरह से बन जाएगा, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्मूथ बन जाता है। अब इसमें डालेंगे जो हमने कद्दूकस किया था आलू। आलू इसमें डालने के बाद अब यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों ये मैंने पालक डाला है, आप चाहे तो यहाँ पर हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे पालक इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और मेरी फैमिली को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं इसमें पालक डालती हूँ। मैं इसमें धनिया नहीं डालूंगी, आप चाहे तो इसमें धनिया डाल सकते हैं। और दोस्तों इसमें धनिया मैं भी डाल सकती हूँ, लेकिन आज मेरे पास धनिया नहीं है, यानी हरा धनिया पत्ता जो होता है वो नहीं है, तो इसमें मैंने इसे मिक्स कर दिया है। इसमें डाल देंगे चौथाई चम्मच इसमें हमने खाने वाला सोडा डाला है। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे। खाने वाले सोडे से डालने से है ना, इसमें बहुत ही अच्छा फूला फूला नाश्ता बनता है। आप चाहे डालें, अगर आप इसे खाना नहीं चाहते तो आप यहाँ पर इनो भी डाल सकते हैं।
ये देखिए, या बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक बड़ा बाउल ले लिया है और इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसमें तेल या घी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से यहाँ पर गाइनस कर लेंगे। मैंने यहाँ पर तेल डाला है, इसे मैंने गाइनस कर लिया है। अब जितना मेरा पेस्ट है, ये सारा पेस्ट मैं इसके अंदर डाल दूँगी। इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है दोस्तों, बस इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा रखना है और इसमें सारा पेस्ट को मैंने अच्छे से डाल दिया है। पेस्ट डालने के बाद अब इसे हम इस तरह से थोड़ा सा टिप कर लेंगे। आपकी भाषा में बोले तो इसे पटक लेंगे, क्योंकि इसे पटकने से है ना, ये जो पेस्ट है अच्छे से तली तक खूब अच्छे से सेट हो जाता है। मैंने पहले से ही यहाँ पर पानी रख दिया था एक पैन में। आप कढ़ाई में, भगोने में कहीं भी रख सकते हैं जिसमें आपका अच्छा से बॉल आ जाए। इसमें मैंने एक स्टैंड रखा है, पानी में अच्छा खद्दा लग रहा है। मैंने गैस को यहाँ पर नॉर्मल कर देना है, इसे ऊपर से ढक देना है। इसे मैं यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट तक इसे यहाँ पर पकने देती हैं। दोस्तों, इसे पकाने के लिए आपको नॉर्मल गैस नहीं रखना है और ना हाई रखना है, एकदम स्लो रखना है। तो स्लो गैस रखने से आप देखिए, मेरे यहाँ पर पूरे 20 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं खद्दा अच्छा आ रहा है। मैंने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है और अब आप देख सकते हैं पककर तैयार हो गया। अब आप सोच रहे होंगे इसका पकने का किस तरह पता चलेगा, ये पका है कि कच्चा है। दोस्तों, आप कोई सलाई ले लीजिए, चाकू ले लीजिए, इस तरह से डालकर देखिए, ये एकदम इस तरह से बनकर आएगा। इसमें हल्का सा लग के आया है क्योंकि दोस्तों ये गर्म है और इसमें चावल जो डाले हैं ना, चावल की वजह से चावल तो चिपकता ही है ना दोस्तों, आपको तो पता ही है, तो इसलिए हल्का सा चिपक के आया है, लेकिन ये कच्चा नहीं है अंदर से। अगर ज़्यादा चिपकता है तो समझिए कच्चा है। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैंने ये इसे यहाँ पर ठंडा कर लिया है पंखे के नीचे, इतना ठंडा कर लिया है, इसे हम हाथ से अच्छे से छू पा रहे हैं और खूब अच्छी तरीके से ये हल्का निवा निवासा गुनगुना सा रह गया है। अब इसे हम ये देखिए, मैंने इसे बिना बटर पेपर के लगाए, मैंने इसे इस बाउल में जमाया है यानी सेट किया है, फिर भी ये अच्छे से आसानी से निकल चुका है। हल्का फुल्का तली में चिपका है, उसकी कोई दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों। आप चाहे तो यहाँ पर बटर पेपर तली के अंदर लगा सकते हैं, तब इसके अंदर पेस्ट डाल सकते हैं। तो अब आप देखिए, मैंने यहाँ पर इसे इस तरह से निकाल कर रखा है, तो आप देख ही सकते हैं कितना सुंदर सा एकदम केक की तरह लग रहा है। अब इसके हम यहाँ पर कट कर लेंगे। कट करना इसका एकदम आसान है, इसे कट करने में कोई झंझट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप देख सकते हैं मैंने इसके कट कर लिए हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका पीस निकाल कर आपको दिखा रही हूँ, एकदम ढोकले की तरह नरम नरम रुई की तरह एकदम दब जा रहा है। देखिए जैसे हम इसे दबाते हैं तुरंत ऊपर उठ जाता है। देखिए ये बहुत ही अच्छा मुलायम और सॉफ्ट हो चुका है। ये ऐसा नाश्ता है कि अगर कोई भी इसे सर्व करेगा तो बहुत ही ज़्यादा खुश होगा। छोटे बड़े बच्चे बूढ़े सब इसे खाकर बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा ये नाश्ता है दोस्तों, इसे खाकर बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे। तो दोस्तों I hope आपको मेरी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो अब मैंने यहाँ पर इसका कर लेते हैं तड़का तैयार। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक यहाँ पर रख दिया है तवा, आप चाहे तो तड़का देने वाला जो बाउल आता है वो भी रख सकते हैं।
इसमें हमने तेल डाला है, तेल में हमने डाल दिया है यहाँ पर राई के दाने। राई के दाने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसी के साथ में हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आप अपने हिसाब से डालें, थोड़ा या ज़्यादा जैसा भी आप डालें दोस्तों। मैंने यहाँ पर जैसे ही ये राई का दाना डाला है तो ये अच्छे से चटक गया। आप देख सकते हैं किस तरह से चटक रहा है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं। ये मैंने कड़ी पत्ता डाल दिया दस से बारह पीस। इसी के साथ यहाँ पर डाल देंगे टमाटर बारीक कटा हुआ, थोड़े छोटे छोटे पीस बनाए हैं दोस्तों, इससे भी बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा, टेस्ट अच्छा आएगा। तो दोस्तों इस तरह से जब आप नाश्ता बनाएंगे ना और इसे साफ करने के बाद फिर मुझे कमेंट में बताना कैसी लगी रेसिपी। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा टेस्टी और स्वादिष्ट बनने वाला नाश्ता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो तड़का हमने बनाकर तैयार कर लिया, अब इसके ऊपर हम डाल देते हैं तड़के को। अब आप देख सकते हैं दोस्तों जैसे ही मैंने इसमें तड़का डाल दिया है, तड़का डालने के बाद इसमें लुक और भी ज़्यादा अच्छा आ गया है। अब यहाँ पर हम बना लेते हैं चटनी। चटनी हमने बनाई यहाँ पर खीरे की। दोस्तों आप अपनी पसंद से कोई भी चटनी इसमें बना सकते हैं, टमाटो सॉस से या फिर हरी चटनी, टमाटर चटनी, किसी भी चटनी से आप इसे साफ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर खीरे की चटनी बनाई। खीरे की चटनी इसके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक आप हमारे कमेंट और दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें, वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करें। बाय।